जज साहब बोले अच्छा तो इस व्यक्ति ने तुम्हें कैसी गालियाँ दी? नौजवान बोला, हुजूर, वो सब गालियाँ शरीफों के सामने बयान करने योग्य नहीं हैं। वकील बोला अच्छा तो हम सब यहाँ से चले जाते हैं, तुम जज साहब को अकेले में सुना दो। मेरा दोस्त कल रात को यह कहकर सोया कि ऊपर वाले मेरी भी गर्लफ्रेंड बनवा दो। सुबह मोबाइल पर मैसेज मिला, रूपाली से कीजिए प्यार भरी बातें, कॉल करें five nine five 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 पर, कॉल थ्री पैसे पर मिनट। ऊपर वाले ने सुन तो ली, पर थोड़ी महंगी सुनी। बंटी बोला, वाह, ऑर्डर देते ही दाल फ्राई तैयार, बहुत तेज सर्विस है आपकी, वेरी गुड। वेटर बोला, सर, जब ग्राहक पंद्रह मिनट तक मेन्यू कार्ड को ही देखता रहे तो हम तुरंत दाल फ्राई रेडी करवा देते हैं। एक नवविवाहित पत्नी ने काम से घर आए पति से कहा, मेरे पास तुम्हारे लिए एक अच्छी खबर है, बहुत जल्दी ही हम दो से तीन हो जाएंगे। पति खुशी से झूमने लगा और अपनी पत्नी को गले से लगा लिया और बोला, अरे मेरी जान, मैं इस दुनिया में सबसे खुशनसीब आदमी हूँ। पत्नी बोली, मुझे खुशी है कि तुम्हें इतना अच्छा लगा। कल सुबह मेरी माँ हमारे साथ रहने आ रही है। एक बार छह वर्षीय पप्पू जोर जोर से रोता सीढ़ियों से नीचे उतरता हुआ आ रहा था। यह देख उसकी माँ ने पूछा, क्या बात है बेटा? सिसकियाँ भरते हुए पप्पू बोला, पिताजी ऊपर दीवार पर एक चित्र लटकाने के लिए कील लगा रहे थे तो गलती से उन्होंने हथौड़ा अपने ही अंगूठे पर मार लिया। पप्पू को चुप कराते हुए उसकी माँ बोली, बेटा ये कोई बहुत गंभीर या घबराने वाली बात तो नहीं है, तो चलो अब जरा बहादुर बच्चों जैसे हंसकर दिखाओ। पप्पू रोते हुए जवाब दिया, ऊपर वही तो किया था।